उम्र बढ़ने के साथ साथ बालों का सफ़ेद होना स्वाभाविक है, लेकिन कम उम्र में बाल सफ़ेद होना परेशानी का बात है। अगर आपकी बालों को भी असमय में सफ़ेद हो रहा है तो आप इसको छुपाने के लिए केमिकल युक्त कलर का इस्तेमाल करते हैं तो यह आपका बॉडी में साइड इफ़ेक्ट बकाएगा। तो सफ़ेद बालों से निजात पाने के लिए आप नेचुरल तरीका को अपनाए, जिसका मदद से सफ़ेद बालों काला हो सकता है। पहले आप कलौंजी को लेना है, ये आपका बालों को काला करने में मदद करेगा। तो इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, आयरन, मैग्नीशियम और जिंक भी है। ये कई तरह की बीमारियों को दूर करने में मदद कर सकता है। ये भी हार्ट का समस्या और वज़न घटाने के लिए आप लोगों को मदद करेगा। आप इससे दो चम्मच एक बाउल में ले लीजिए। तो ये भी बालों को काला करने के लिए आप लोगों को मदद करेगा। तो उसके बाद आप मेथी को लेना चाहिए। तो इसमें पॉलीफिनोल्स है, इसके साथ साथ आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस भी इसमें है। तो इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट का गुण पाया जाता है। ये भी बालों को काला करने के लिए आप लोगों को मदद करेगा। आप इससे दो चम्मच वो बाउल में ले लीजिए। तो ये दोनों को लेके आप ग्राइंडिंग करके पाउडर बना दीजिए। तो ये एक नेचुरल तरीके है। तो ये आप लोगों का कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं बकाएगा। तो ग्राइंडिंग करने के बाद वो मिक्स को आप एक बाउल में निकाल दीजिए। तो ये आप लोगों का बालों का काला करने के लिए मदद करेगा। तो उसके बाद आप सरसों का तेल लेना चाहिए। तो इसमें विटामिन ई भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये औषध की तरह काम करता है। ये त्वचा के लिए भी बहुत अच्छा है। जोड़ों का दर्द से राहत दिलाने भी ये मदद करेगा। तो आप इससे चार चम्मच वो बाउल में डाल दीजिए। तो ये भी बालों को काला करने के लिए आप लोगों को मदद करेगा। तो ये तीनों को आप अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। आप देखिए, मैं ये सबको नेचुरल तरीका से बनाया, इसमें कुछ केमिकल प्रोडक्ट नहीं है। तो ये आपको बालों को काला करने के लिए ये मदद करेगा। तो आप इसको एक हफ्ता में दो बार लगाना चाहिए। तो इस मिश्रण को कुछ दिन लगाने से आपका बाल नेचुरली से काला हो जाएगा। तो आप ये तरीका को अपनाइए और आपका जो सफ़ेद बाल से निजात पाइए। तो नेचुरली से आपका बालों को काला कीजिए। तो आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब कर दीजिए, एक कमेंट भी दीजिए। तो आप लोग मेरा वीडियो को वाचिंग के लिए धन्यवाद है।